आज मैं आपको नाश्ते की बिल्कुल ही नई रेसिपी बताऊंगी, जिसे बनाना तो आसान है और खाने में भी लाजवाब है, जिसे बच्चे तो बच्चे बड़े भी चाव से खाना पसंद करेंगे। Hello friends, Manji food channel पर आपका स्वागत है। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ आप मेरे वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन ज़रूर दबाएं। तो शुरू करते हैं आज की रेसिपी। इसके लिए हम पैन लेंगे, पैन में हम थोड़ा ऑयल डालेंगे और इसे गर्म होने देंगे। इसमें मैंने 3-4 लहसुन की कलियाँ लिया है, जिसे मैंने बारीक बारीक काट लिया है, इसे भी डाल देंगे। इसमें मैंने थोड़ा अदरक लिया है, इसे भी बारीक बारीक काट लिया है, तो इसे भी डाल देंगे। तो इसे हम थोड़ा सौटे कर लेंगे और यदि आप लहसुन नहीं खाते तो आप इसे इसको स्किप कर सकते हैं। लगभग 30 सेकेंड सौटे करने वाले हैं। अब हम इसमें बारीक कटा हुआ प्याज डाल देंगे। ये मैंने 1/4 कप लिया है। ये मटर के जो दाने हैं ये मैंने 1/4 कप लिए हैं, इसे भी डाल देंगे। तो इसे भी हम सॉफ्ट होने तक सौटे कर लेंगे। तो हमें इसे 1 से 2 मिनट तक भूनना है, ज़्यादा नहीं। मटर हमारे सॉफ्ट हो गए। अब हम इसमें 1/4 कप गाजर है, इसे भी बारीक बारीक काट लिया है, इसे डाल देंगे। और आधा कप शिमला मिर्च लेंगे, ये मैंने बारीक बारीक काट लिया है, तो इसे भी डाल देंगे। और इसे कर लेंगे हम अच्छे से मिक्स और इसे अच्छे से सौटे कर लेंगे। ये आप चाहे तो इसमें लाल शिमला मिर्च, पीली शिमला मिर्च भी डाल सकते हैं, यदि आपके पास अवेलेबल हो तो आप डाल सकते हैं। मेरे पास नहीं थी इसे मैंने नहीं डाली है। और यदि आपके पास स्वीट कॉर्न अवेलेबल है तो आप मटर की जगह वो भी डाल सकते हैं या मटर के साथ भी डाल सकते हैं। तो हमें सब्जियों को ज़्यादा पकाना नहीं है, बस हल्का सा सौटे करना है, थोड़ा सा क्रंची आ जाए और इसका जो पानी है वो सूख जाए। तो हमें सब्जी को पूरा पकाना नहीं था। अब इसमें मैंने आधा चम्मच सोया सॉस डाला है और 2 चम्मच टमाटो सॉस डाला है और इसमें 1 चम्मच मैंने पिज़्ज़ा सीजनिंग लिया है। तो आप चाहे तो ओरिगेनो या फिर मिक्स हर्ब्स भी डाल सकते हैं। और इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। 1 मिनट तक बस होने देंगे हम इसे, बस ज़्यादा नहीं। तो अब गैस को बंद कर देंगे और अब इसमें हम थोड़ा सॉल्ट डालेंगे, ज़्यादा नहीं, क्योंकि हमने सॉस में भी सॉल्ट होता है। और लास्ट में नमक इसलिए डाल रहे हैं हम ताकि सब्जियों को पानी ना छूटे। अगर शुरू में हम सॉल्ट डालते तो पानी छूट जाता। तो सॉल्ट मैंने ज़्यादा नहीं लिया है, बस 1/4 चम्मच है। तो अब हम इसे ठंडा होने के लिए एक बाउल में निकाल लेंगे अलग से। तो अब हमने इसे बाउल में निकाल लिया, अब हम इसे ठंडा होने देंगे। तो मैंने कुछ ब्रेड की स्लाइस ली है, इनके हम चारों साइड्स जो है वो काट लेंगे। तो इस तरह हम इस चारों साइड्स काट लेंगे। तो हमारी स्लाइस जो है वो तैयार है। और ये जो बचे हुए है ब्रेड, इससे हम ब्रेड क्रम्स बना लेंगे। तो इसे इस तरह से काट लेंगे, इस तरह से इसे छोटे छोटे टुकड़ों में काट लेंगे और इसे मिक्सर के जार में भर लेंगे। और अब इसे हल्का सा घुमाएंगे, बहुत ज़्यादा नहीं, ताकि ब्रेड जो है उसका चूरा हो जाए। तो ये हमारे जो ब्रेड क्रम्स है बनकर तैयार है। इसे एक बड़े से बाउल में निकाल लेंगे और इसे साइड में रख लेंगे।
और अब हम दूसरा बाउल लेंगे, इसमें हाफ कप कॉर्नफ्लोर और हाफ कप मैदा लेंगे और इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे और एक गाढ़ा सा घोल तैयार करेंगे। और इसे इस तरह से घुमाते रहें ताकि इसमें लम्स ना पड़े। इसकी कंसिस्टेंसी आप देख सकते हैं, बस इसी तरह का चाहिए, बहुत ज़्यादा पतला नहीं। तो अब हम इसे साइड में रख लेंगे। तो अब हमारा जो मिक्स था वो ठंडा हो गया है। अब इसमें मैं हाफ कप मोज़रेला चीज़ डालेंगे और 2 चम्मच मेयोनीज़ डाल लेंगे और अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये हमारा मिक्स हो गया है अच्छे से। तो अब हम एक ब्रेड की स्लाइस लेंगे और इसे अच्छे से बेल लेंगे। आपको ध्यान रहे, आप जब भी ये रेसिपी बना रहे हैं तो आपकी ब्रेड जो है वो फ्रेश होनी चाहिए। अगर बासी होगी तो ब्रेड का चूरा होने लगेगा, इसलिए वो रेसिपी में उतना अच्छी नहीं बन पाएगी। तो ध्यान रहे आपका कि ब्रेड जो है वो फ्रेश रहे। अब हम स्टफिंग लेंगे और इसे अंदर डालेंगे। ये मैंने 1 से 1.5 चम्मच ली है, आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और अब हम साइड में जो हमने घोल बनाया था वो लगाएंगे। इसे चारों तरफ से लगा लेंगे ताकि हम जब इसे पैक करें तो ये अच्छे से सील पैक हो जाए। और इसे हाथों से इस तरह से दबा लेंगे और एक फोक लेंगे, फोक से हम इस तरह से दबाएंगे ताकि हमारी डिज़ाइन भी बन जाए और ये अच्छे से पैक भी हो जाएगा। अब हम इसे उसी घोल से ऊपर से लगा लेंगे। आप चाहे तो इसे इस तरह भी तल सकते हैं, लेकिन ब्रेड जो है, ब्रेड में जो छेद होते हैं ऑयल पी लेती है, इसलिए हम इसे पैक कर लेंगे। अब हम इसे एक ब्रेड क्रम्स में जो बना के रखा था उसमें डाल देंगे। चारों तरफ से इसे ब्रेड क्रम्स लगा लेंगे। ये देखिए कितना सुंदर दिख रहा है ये। और अब हम इसे एक प्लेट में रख लेंगे। तो इस तरह से हम सभी जो है तैयार कर लेंगे और इसे ऑयल में फ्राई कर लेंगे। अब इस तरह से हम इसे पलट लेंगे। हमें इसमें बहुत ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, हल्का सा गोल्डन फ्राई हो जाए बस। तो इस तरह से हम इसे अलट पलटते रहेंगे। तो ये देखिए हमारे गोल्डन फ्राई हो गए हैं। बस हमें इसे सुनहरा रंग का ही करना है। जैसे ये गोल्डन फ्राई हो जाए इसे निकाल लेंगे। तो मैं दूसरा वाला भी डाल दूँगी। इसे एक साथ ज़्यादा ना डालें, आप एक बैच में एक या दो भी तल सकते हैं।
और इसे हाई फ्लेम पर ना तलें, मीडियम फ्लेम पे ही तलना है हमें, बिल्कुल स्लो भी नहीं। बिल्कुल स्लो में तलेंगे तो ब्रेड जो है ऑयल पीने लगेगी। और हमें इसका सिर्फ बाहर का कवर ही पकाना है। स्टफिंग तो हमारी लगभग पकी हुई है और ब्रेड भी हमारी पकी हुई हुई होती है, तो हमें सिर्फ बाहर का हल्का सा कवर ही पकाना है। ये देखिए हमारे गोल्डन फ्राई हो गए हैं। ये कितने सुंदर दिख रहे हैं। ये सुंदर के साथ साथ बहुत ही क्रंची भी बने हैं। ये बहुत ही टेस्टी भी लगते हैं। तो ये हमारा बिल्कुल ही नया नाश्ता बनकर तैयार है, जो बच्चों को बहुत ही पसंद आने वाला है और ये अंदर से बहुत ही टेस्टी है। तो आप देख सकते हैं ये कितने सुंदर दिख रहे हैं। तो ये थी नाश्ते की बिल्कुल ही नई रेसिपी। रेसिपी कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताएं। पसंद आने पर लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाएं। Thank you for watching this video.